नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने विश्वसनीय YouTube channel Sainik Welfare1 में, जो देता है आपको बेहद ही रोचक भरी जानकारियाँ जो होती है आपके लिए बेहद ही अच्छी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपके लिए आज अच्छी न्यूज़ लेके आया हूँ कि भारतीय सेना में सर्विस करने के फ़ायदे और उनको मिलने वाली सुविधाएँ। यदि आप भारतीय सेना ज्वाइन करेंगे तो आपको सर्विस के दौरान या सर्विस के बाद में क्या-क्या सुविधाएँ मिलती है। तो चलिए बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ। दोस्तों, न्यूज़ की तरफ बढ़ने से पहले कृपया करके मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएँ ताकि मैं आपके साथ में कंटिन्यू बना रहूँ और आपको नई-नई जानकारियाँ देता रहूँ। भारतीय सेना में काम करने के फ़ायदे। हमारे, हमें हमारी सेना पर बहुत नाज है क्योंकि हमारे फ़ौजियों ने कई बार हमारे देश को दुश्मनों के हाथों से बचाया है। हर समाज में एक फ़ौजी की प्रतिष्ठा और सम्मान कुछ अलग ही होती है। इस वजह से हमने से कई युवा भर्ती सेना का भाग बनना चाहते हैं। हालाँकि एक फ़ौजी का जीवन देश के लिए समर्पण और मुश्किलों से घिरा हुआ होता है, लेकिन सेना में काम करने के अनेकों फ़ायदे हैं जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता होता है। लोग अलग-अलग कारणों से सेना से जुड़े होते हैं। कुछ लोग आर्थिक कारणों से तो कुछ लोग सेना में शामिल होने के जुनून के कारण शामिल होते हैं, लेकिन कई और वजह हैं जिससे सेना में जुड़ना एक अच्छा फैसला साबित हो सकता है। आर्थिक सुरक्षा, ये शायद सबसे बड़ा फ़ायदा है जो भारतीय सेना अपने फ़ौजियों को प्रदान करती है। और कोई भी प्राइवेट क्षेत्र ले लो, आपकी नौकरी के बारे में कोई सुरक्षा नहीं दी जाती। नौकरी चले जाने का डर हर कर्मचारी को रहता है, लेकिन यहाँ पर आपको कभी भी अपनी नौकरी की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप रिटायर हो जाते हैं तो भी आपको अन्य नौकरी मिलने का विश्वास दिया जाता है। यानी कि दोस्तों, ये गवर्नमेंट जॉब होती है जिसमें आपको आर्थिक सुरक्षा दी जाती है कि इसमें आपको नौकरी जाने का डर नहीं रहता और आफ्टर रिटायरमेंट आपको इसमें ऐसा सुविधा दी जाती है जिससे आप एक दूसरी सरकारी नौकरी जल्दी से प्राप्त कर सकते हैं। बढ़िया वेतन, केंद्र सरकार की, की अन्य नौकरियों की तरह इस क्षेत्र में भी छठे वेतन आयोग के बाद हर श्रेणी के फौजी का वेतन बढ़ चुका है। अगर आप इस वेतन की प्राइवेट क्षेत्र में दी जाने वाले वेतन से तुलना करें तो आप पाएंगे कि भारतीय सेना में वेतन कहीं ज़्यादा है। अगर आपको किसी मुश्किलों इलाके में रखा गया तो आपको अलग भत्ता मिलता है जिससे आपका वेतन अन्य कर्मचारियों से बढ़ जाएगा। अगर आप नए फौजी हैं तब भी आपका वेतन बयालीस हज़ार रुपये प्रति माह जितना हो सकता है। यानी कि दोस्तों, इसमें जिस क्षेत्र में आप नौकरी करेंगे उस क्षेत्र के अनुसार आपको वेतन मिलेगा और बढ़िया वेतन मिलेगा। रिटायरमेंट के बाद मिलने वाले फ़ायदे। भारतीय सेना अपने कर्मचारियों की उनके रिटायरमेंट के बाद भी सरपरस्ती करती है। रिटायर हो चुके फौजी सेना के कैंटीन, हॉस्पिटल और अन्य कई सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। उनको जीवन निर्वाह की गई चीज़ों कम दामों में दी जाती है। रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली पेंशन पूर्व फौजी को किसी और पर आय के लिए निर्भर होने से बचाता है। हर फौजी को रिटायरमेंट के बाद उसके आखिरी वेतन के 50% तक का पेंशन पूरे शेष जीवन काल में मिलता है। यानी कि दोस्तों, भारतीय सेना में जो कर्मचारी काम करते हैं, जो सर्विस करते हैं, उनको सर्विस के दौरान और सर्विस के बाद भी अनेकों सुविधाएँ दी जाती है, जिनमें उनको कैंटीन की सुविधा, हॉस्पिटल की सुविधा और अन्य कई सुविधा होती है। और ये उनको जीवन पर्यंत सेल्फ को, उनकी वाइफ को, उनके मदर फादर को ये सब सुविधाएँ मिलती रहती है। उच्च शिक्षा के अवसर। सेना में भर्ती होने के बाद भी आप अपने उच्च शिक्षा के सपनों को साकार कर सकते हैं। हकीकत में सेना आपको इस सपने को पूरा करने में विशेष मदद करती है। आप फौजी होकर भी उच्च शिक्षा और उसके बाद तरक्की प्राप्त कर सकते हैं। आईआईटी और मेडिकल कॉलेज जैसे कई संस्थानों में फौजियों के लिए खास सीट रिजर्व होती है। आप इस कोटा में एडमिशन ले सकते हैं। हम ऐसा कह सकते हैं कि नौकरी के साथ पढ़ाई करने का सबसे बढ़िया तरीका भारतीय सेना में शामिल होना है। स्वस्थ शरीर और आकर्षक व्यक्तित्व। कड़ा व्यायाम फौजियों के जीवन का अभिन्न अंग है। इसका परिणाम उनके स्वस्थ शरीर के रूप में देखा जा सकता है। हर माह फौजी को ट्रेनिंग और नौकरी के दरमियान अनुशासन और शिष्टाचार सिखाए जाते हैं। इसके परिणाम स्वरूप हर फौजी एक आकर्षक व्यक्तित्व पाता है। अगर आप खुद में इन विशेषताओं को विकसित करना चाहते हैं तो सेना सबसे अच्छी जगह है। यानी कि दोस्तों, इसमें जो पीटी कराई जाती है और स्वास्थ्य के लिए जो सब कुछ कराया जाता है, इसमें हमारा स्वास्थ्य अच्छा मेंटेन रखता है और हमारा आकर्षक व्यक्तित्व लगता है। तो भारतीय सेना कमाई के साथ साथ में हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा जगह है जिसमें आप जा सकते हैं। समाज में प्रतिष्ठा। एक फौजी देश और देशवासियों की रक्षा करता है। इसके बदले में फौजी और उसके परिवार को समाज में एक उच्च स्थान मिलता है। फौजी बनकर आप हर देशवासी के लिए एक हीरो बन सकते हैं। खुद के और परिवार के लिए बेहतरीन सुविधाएँ। फौजियों के बच्चों को केंद्रीय विद्यालय में खास तरह तरजीह दी जाती है। फौजी और उनके परिवार के लोगों को मुफ्त चिकित्सा सुविधाएँ दी जाती है। उच्च पदों के अधिकारियों को आवास, कार, स्विमिंग पूल और गोल्फ कोर्स जैसी सुविधाओं का लाभ भी दिया जाता है। भारतीय सेना विविध प्रांतों और जातियों के लोगों से बनी है, लेकिन एक चीज़ इन सब में समान है, ये चीज़ें देश के लिए अपनी कर्तव्य निष्ठा। अगर आप में भी ये कर्तव्य निष्ठा मौजूद है और आप इन सभी सुविधाओं का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो आइए भारतीय सेना का भाग बने। तो दोस्तों, ये आपको जानकारी कैसी लगी, कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।